Hello everyone, healer of the ages 717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप लोग के लिए फिर से एक और pick a card and pick a bracelet reading लेकर। आशा करती हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग में देखने वाले हैं कि October मंथ आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, Aapki Kismat इस मंथ आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आ रही है, क्या कुछ guidance है, क्या कुछ एडवाइस है, किस तरीके की एनर्जीज रहेंगी इस मंथ, ये सारी चीज़ें इस रीडिंग में देखेंगे। सो, यहाँ पे दो ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं। ऑप्शन फर्स्ट के लिए है यहाँ पे circle of eternal joy and साथ में है यहाँ पे ये aura quartz bracelet. Okay, and option two के लिए है यहाँ पे बिल्डिंग योर वर्ल्ड एंड साथ में है यहाँ पे ये फ्लोराइट ब्रेसलेट। ओके, सो आप लोग को अपनी आंखें बंद करनी है, डीप ब्रीदिंग करनी है, ईश्वर को याद करना है। उसके बाद जो भी कार्ड या फिर ब्रेसलेट आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो आप उसको चूज़ कर सकते हो। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइज याद रहे ये जनरल रीडिंग है, सो हो सकता है कुछ चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करें, कुछ ना भी करें। सो आप लोग एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। एंड अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ रीडिंग स्टार्ट करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, सो अगर आप लोगों ने सर्कल ऑफ इटर्नल जॉय और साथ में ऑरा क्रॉस ब्रेसलेट को चूज़ किया है, सो देख लेते हैं October मंथ आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ guidance है, एडवाइस है आप लोगों के लिए, Aapki Kismat kya lekar aa rhi hai, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये देखने वाले हैं यहाँ पर। सो ये कार्ड एंड ब्रेसलेट को साइड से रख देंगे एंड शफल कर लेते हैं cards. Option first, please universe guide me for option first. Okay, so first is King of Swords. Okay, Four of Coins, Five of Wands, ठीक है, Six of Cups, Princess of Swords, <clears throat> Six of Coins, Knight of Wands, Judgment. ये कार्ड पहले भी दिखा था शफलिंग के दौरान। ओके, सो ऑप्शन फर्स्ट अगर बात करूं कि क्या कुछ लेकर आ रहा है ये October मंथ आप लोगों की लाइफ में। ऑप्शन फर्स्ट, आप लोग कहीं ना कहीं ऐसे लोग हो ना जिन्हें सबकी फ़िक्र रहती है, सबकी चिंता रहती है। आपके आसपास जो भी लोग हैं, आपके फ्रेंड्स जो भी हैं, यू नो, सब अच्छे रहें, सब खुश रहें, सबके बारे में आप लोग सोचते हो, सबके लिए आप बहुत करने पे बिलीव रखते हो। और एक चीज़ यहाँ पे मैं कहीं ना कहीं देख रही हूँ कि ऐसा भी नहीं है कि आप हेल्प करते हो तब आप बदले में एक्सपेक्टेशंस रखते हो।
आपका बिहेवियर ऐसा है कि आप अच्छा करने पर ही बिलीव रखते हो, आपके थॉट्स पैटर्न यहाँ पे बदल रहे हैं, you know unconditional love की यहाँ पे एनर्जी है, सबकी हेल्प करना, सबकी मदद करना, ये चीज़ कहीं ना कहीं मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ और ये चीज़ और ज़्यादा बढ़ने वाली है और, और, और ज़्यादा you know मतलब इतनी ज़्यादा you know overwhelming ये एनर्जी है कि इतना प्यार है आपके दिल में सबके लिए। जैसे आप कुछ ट्रीज़ प्लांट कर रहे हो, आप बर्ड्स को डेली दाना डाल रहे हो, आप मछलियों को दाना डाल रहे हो, आप एनिमल्स को फीड कर रहे हो, आप गरीब लोगों की मदद कर रहे हो, you know इतना सब कुछ मैं देख रही हूँ और ये सब कुछ आप अनकंडीशनल वे से कर रहे हो। आपका ऐसे कि ईश्वर ने मुझे दिया है तो मैं अब इसको जो भी मेरे पास है मैं किसी न किसी तरीके से लोगों की मदद करने के लिए यूज़ करूँगा, चाहे पैसे से नहीं हो, लेकिन अगर आप किसी की मदद कर सकते हो ना, आप किसी के लिए गुड विशेस दे सकते हो, बहुत ज़्यादा इस तरीके की एनर्जीज रहने वाली हैं। हालांकि मैं ये भी देख रही हूँ कि आपकी खुद की पर्सनल लाइफ में भी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कुछ चीज़ें चल रही हैं, या प्रॉपर्टी रिलेटेड कुछ इश्यूज़ चल रहे हैं, या कुछ मैटर चल रहे हैं, या कुछ लीगल इश्यूज़ चल रहे हैं, तो उनसे भी आपको डील करना पड़ रहा है। लेकिन स्टिल यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये कि पॉजिटिव नज़रिया, पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को देखना, हैंडल करना, उनसे डील करना, वो एक बिहेवियर इस पूरे मंथ आप लोगों के लिए रहने वाला है। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि मैं ये भी देख रही हूँ ऑप्शन फर्स्ट कि लोग थोड़ा सा आपसे जलस करेंगे इस मंथ, आपकी एनर्जी से, आपकी हाई वाइब्रेशन से, या फिर से जो ग्रोथ आपकी लाइफ में हो रही है, या मैं कहूँ जिस अंदाज से आप अपने जीवन को जी रहे हो ना, चाहे आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स भी है लेकिन फिर भी आप खुश रह रहे हो, तो लोगों को लगेगा हाँ ये तो बड़ा सुखी है, है ना। तो यहाँ पे थोड़ी सी इस तरीके की एनर्जीज हैं कि लोग थोड़ा सा जलस करेंगे, तो उस चीज़ का आपको एक तो ख्याल रखना है भाई, है ना, अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखना है, बिकॉज ना चाहते हुए भी ये एनर्जी समटाइम्स ना हमें परेशान कर देती हैं थोड़ा बहुत। तो आपको अपने ऑरा को प्रोटेक्ट रखना है, अपने घर को प्रोटेक्ट रखना है, ये चीज़ यहाँ पे आप लोगों से कही जा रही है। और you know मैं क्या बोलूँ, ऑप्शन फर्स्ट मुझे इतनी अच्छी एनर्जीज, इतनी अच्छी वाइब्स आप लोगों की तरफ से फील हो रही हैं ना कि सब कुछ जैसे अब आपने ईश्वर के ऊपर छोड़ दिया, आपने भगवान जी के ऊपर छोड़ दिया कि you know अब मेरा कुछ भी नहीं है, जो कुछ है वो ईश्वर ने दिया है, तो सब उनको ही जैसे यू नो समर्पित है, उनको ही समर्पण है। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं यहाँ पे मैं देख रही हूँ। कुछ लोग जैसे ये भी है यहाँ पे, कुछ लोग जैसे प्रॉब्लम भी क्रिएट करते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअल वे से you know आप जवाब भी दोगे लोगों का, आप फेस भी करोगे, आप उन्हें कन्फ्रंट भी करोगे, आप चीज़ों से डील भी करोगे। You know पहले आपका बिहेवियर ऐसा था, जाने दो, छोड़ दो, है ना, लेकिन यहाँ पे क्या है कि अगर कुछ गलत हो रहा है आपके सामने, आपके आसपास, तो वो आप उसको ऐसे नहीं छोड़ोगे, आप उसको अपोज करोगे, आप उसको you know मतलब आप उससे डील करोगे बजाय उससे भागने के या उसको इग्नोर करने के। ये चीज़ यहाँ पे मुझे आपके लिए नज़र आ रही है। October के मंथ में कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ट्रैवल भी रह सकती है, कोई छोटी मोटी यू नो कोई बड़ी ट्रैवल नहीं बोलूँगी, लेकिन दो तीन दिन के लिए आप कहीं you know आस पास ही कहीं ट्रिप पे चले गए, कहीं पिकनिक पे चले गए, तो ये चीज़ यहाँ पे हो सकती है अपने माइंड को रिलैक्स करने के लिए। साथ में आपके खर्चे बहुत बढ़ सकते हैं ऑप्शन फर्स्ट, इसलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि थोड़ा सा अपनी सेविंग और अपने एक्सपेंस में थोड़ा सा कंट्रोल करके रखिएगा, है ना, क्योंकि आप लुटा रहे हो भाई <laughs> लेकिन फिर भी थोड़ा सा ऐसा है कि कहा जा रहा है कि अपना यू नो बैलेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हर चीज़ में, तो बस वो बैलेंस यहाँ पे मेंटेन आपने करना है और उसके साथ फिर आप जो चाहें वो करिए, ये चीज़ यहाँ पर है। साथ में यहाँ पे देखो swords swords, coins coins, wands wands and six of cups के नीचे जजमेंट है। अगर पुराना कोई इशू था, कोई किस्सा था काफ़ी पहले, जैसे आपकी लाइफ में कुछ भी प्रॉब्लम हुई, कुछ भी हुआ इंसिडेंट आपके साथ, आप फाइनली <clears throat> उसे हील करोगे। कुछ लोग अ, जैसे health रिलेटेड इश्यूज चलते हैं तो वो अपनी health को हील करेंगे, ठीक है। कुछ लोगों की लाइफ में love को लेके अगर कुछ इश्यूज हैं तो वो love को हील करेंगे। कुछ लोगों के फाइनेंसेस के तो मुझे इश्यूज नज़र नहीं आ रहे आप लोगों के, है ना, क्योंकि देखो मनी क्या है ना, एक एनर्जी, और आप लोग मनी को you know किस तरीके से अपने जीवन में अट्रैक्ट करना है ना, वो अच्छे तरीके से समझते जा रहे हो। तो वही चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है ऑप्शन फर्स्ट कि जैसे मनी मैग्नेट बन गए हो, खूब मतलब डोनेट भी कर रहे हो, अच्छे कामों में अपना पैसा भी लगा रहे हो और पैसा आ भी आपके पास रहा है, नए नए सोर्सेज यहाँ पे बन रहे हैं, ये चीज़ यहाँ पर है। जो भी लोग अ, अगर इन केस किसी तरीके के फाइनेंशियल इशू से गुजर भी रहे हैं तो देखो एक चीज़ मैं आपसे कहूँगी कि देने पर बिलीव रखो। मतलब जो लोग गुजर रहे हैं ये, ये मैसेज उनके लिए है कि you know ऐसा कहा जाता है कि अगर आप अपनी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो ना, किसी भी चीज़ का लैक फेस कर रहे हो, इट मीन्स आपका वहाँ पे कोई ना कोई नेगेटिव, कोई ना कोई बैड कर्मा ज़रूर है। चाहे love लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है, चाहे फाइनेंसेस है, चाहे health है, तो जिस चीज़ की कमी है उसी को डोनेट करो। For example health related issues चल रहे हैं, मेडिसिन को डोनेट करो, है ना। पैसे को रिलेटेड इश्यूज हैं तो जितना आप भी कर सकते हो ना उतना आप डोनेट करो। love लाइफ में इश्यूज चल रहे हैं तो प्यार को बांटो, ठीक है ना, अनकंडीशनल love की एनर्जीज। तो ये चीज़ यहाँ पे आप लोगों से कही जा रही है। चलिए और देखते हैं यहाँ से और क्या कुछ guidance है और क्या कुछ एडवाइस है, क्या कुछ लेकर आ रही है Aapki Kismat. Option first, the waiting game number two, Sacral chakra, fertility, yes. तो यहाँ पे फर्टिलिटी तो है भाई। यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के लिए मुझे एक मैसेज मिला है, वो ये कि किसी तरीके के ना आप लोग एक लूप में फंसे हुए हो। आपको मैंने अभी एक मैसेज दिया था ना कि जिस भी चीज़ की कमी है उसी को बांटो, उसी को डोनेट करो, तो वही मैसेज मुझे यहाँ पे अगेन आप लोगों के लिए मिल रहा है। यहाँ पे है नंबर टू, टू एंड थ्री। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे कहा जा रहा है कि कुछ चीज़ों के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। कुछ लोगों का गोल्स हो सकता है मैं स्पिरिचुअलिटी में यहाँ तक कब पहुँचूँगा, मैं ये, मुझे ये कब अचीव होगा, मैं यहाँ पर कब जा पाऊँगा, कुछ ऐसा पता नहीं क्यों मुझे फील हो रहा है। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, उसके पहले थोड़ा सा कर्मा है वो रिजॉल्व कर लोगे तो वो काम हो जाएगा। क्योंकि जनरल रीडिंग है ना, तो ये हर किसी के लिए अलग-अलग रहेगा, ये वाला मैसेज you know हर किसी की सिचुएशन के अकॉर्डिंग रहेगा। तो आप अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग इस मैसेज को लीजिएगा। फर्टिलिटी है तो नो डाउट मैंने पहले ही कहा कि ग्रोथ आ रही है यहाँ पे आप लोगों की लाइफ में। अपनी ही लाइफ में जो भी कुछ आपने अभी तक मेहनत करी है, कमाया है, कहीं ना कहीं उन सबको आप लोग इंजॉय कर रहे हो, ठीक है। सैक्रल चक्रा का यहाँ पे कार्ड है, तो ये चक, ये ये कार्ड बता रहा है कहीं ना कहीं कि आपका सैक्रल चक्रा जो है वो October मंथ में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहेगा। तो खुश रहोगे भाई, ये October मंथ कहीं ना कहीं खुशियाँ आपके जीवन में लेकर आ रहा है। और थोड़ा सा आपका ध्यान ना अपनी लाइफ में थोड़ा सा इंजॉयमेंट पे भी रहेगा। जैसे मैंने कहा ना, कहीं घूमने जा रहे हो, कोई पार्टी कर रहे हो, कोई पिकनिक कर रहे हो, तो या फिर अपने लिए बहुत सारी <laughs> शॉपिंग कर रहे हो। ऑफ कोर्स फेस्टिवल्स भी आने वाले हैं, शादी सीज़न भी आने वाला है, तो ये भी एक रीज़न रह सकता है। लेकिन आप लोग अपने ऊपर, जैसे कहते हैं ना, पैसा खर्च रहे हो, अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, चाहे अपनी health के लिए, चाहे अपनी ग्रूमिंग के लिए, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। तो बस करना चाहते हो, बहुत अच्छी बात है, ऑफ कोर्स करो, बस थोड़ा सा एक्सपेंस एंड सेविंग में अपना ख्याल रखिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। और देखते हैं क्या guidance है। ऑप्शन फर्स्ट कान्हा जी की तरफ से भी देखेंगे अभी क्या मैसेज है। Option first, adjustment, looking back, moving forward. हम्म, ये ये वाली सिचुएशन हो गई। <laughs> ठीक है, ठीक है। Divine feminine magnetic receptive power. Wow. So option first, मुझे लिटरली गूज़बम्प्स आए इस कार्ड को देख के आप लोगों के लिए। और जिस तरीके की नर्चरिंग और केयरिंग एनर्जीज आप लोग के अंदर है ना, आप लोग बहुत ज़्यादा भाई मदर अर्थ से कनेक्ट कर रहे हो।
मदर नेचर से कनेक्ट कर रहे हो यहाँ पर, और आपके अंदर नो मैटर आप लोग मेल हो या फीमेल इस रीडिंग को देख रहे हो, बहुत ज़्यादा फेमिनिन एनर्जी इस मंथ एक्टिव रहेगी। लोगों की हेल्प करना, सबको प्यार देना, सबको प्यार बांटना, प्यार से चलने वाले हो भाई, टोटली कम्प्लीटली ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। एक चीज़ ये कही जा रही है यहाँ पे कि अपने जीवन में आगे तो बढ़ रहे हो, लेकिन फिर भी you know मुड़ मुड़ के पुराने कुछ किस्से हैं, कुछ कहानियाँ हैं, कुछ रह गया है, कुछ छूट गया है, उसकी तरफ बार बार ही देख रहे हो। तो यहाँ पे आप लोग के लिए मैसेज ये है कि अभी आगे ही फोकस करो, जो छूट गया वो छूट गया भाई, ठीक है। अभी अपने आगे के सफ़र को देखो, ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों से कही जा रही है। ईश्वर अगर हमसे कुछ छीनते हैं ना, हमारी लाइफ से कुछ छीन, छीनना नहीं बोलूँगी मैं, छीनना वर्ड यूज़ नहीं करूँगी, हमारी लाइफ से कुछ चीज़ों को दूर करते हैं या कुछ लोगों को दूर करते हैं ना, तो किसी रीज़न से करते हैं भाई, ठीक है। मिलवाते भी हैं तो किसी रीज़न से मिलवाते हैं, और अगर दूर करते हैं तो वो भी किसी रीज़न से करते हैं। शायद उनका हमारी लाइफ में उतना ही पार्ट होता है, उतना ही रोल होता है, उतना ही टाइम तक उनको साथ रहना होता है हमारे। तो यहाँ पे अभी कहा जा रहा है कि आप लोग भी ना अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, ठीक है। बार बार अपने वो पुराने चैप्टर की तरफ नहीं देखें, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। Option first, a time for healing, yes, balance, spirituality and practicality. और ये कार्ड आना ही था कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए। तो मैंने एक चीज़ आपसे कही थी ऑप्शन फर्स्ट की हर चीज़ में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो आपको अपने जीवन में ना फ़िलहाल वो बैलेंस का ही ख्याल रखना है, ठीक है। अपनी स्पिरिचुअल लाइफ, अपनी you know अपने प्रैक्टिकल लाइफ, अपनी पर्सनल लाइफ, इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा बैलेंस रखना पड़ेगा। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। और ये जो टाइम है आप लोगों के लिए हीलिंग का है। ऑफ कोर्स बहुत सारा अपना कर्मा रिजॉल्व कर रहे हो, अपने गुड कर्मा you know अपने मतलब रिप्लेस कर रहे हो, अच्छे काम कर रहे हो। बहुत ज़्यादा लोगों की I don't know you know option first वैसे बताते नहीं हैं, लेकिन मैं फिर भी आप लोगों को बोलूँगी कि आप लोग जो भी कुछ अच्छे अच्छे काम कर रहे हो लोगों की हेल्प करने के लिए, वो ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट करके, ताकि और लोगों को भी मोटिवेशन मिले। इसका मतलब ये नहीं कि आप शो ऑफ कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि आप दूसरे लोगों को भी you know किस किस तरीके से हेल्प की जा सकती है, आप वो आइडियाज़ दे रहे हो, आप मोटिवेट कर रहे हो। तो ये चीज़ you know मैं आप लोगों से ज़रूर कहूँगी कि आप लोग ज़रूर से शेयर करें अपना रूटीन, आपका क्या गोल है अक्टूबर मंथ को लेके, आप क्या प्लानिंग कर रहे हो, प्लीज़ थोड़ा बहुत ज़रूर शेयर करना ताकि और लोगों को भी हेल्प हो सके और आपका खुद से प्रॉमिस और ज़्यादा स्ट्रांग हो सके कि मैं ये ज़रूर करूँगी, ठीक है। और लास्ट देख लेते हैं अभी कान्हा जी की तरफ से आप लोगों के लिए क्या मैसेज है, कान्हा जी क्या कहना चाहते हैं आपसे। Option first, Surrender, do not struggle in your life. Surrender to all that is wanted and unwanted, and you will receive help. Surrender totally to the divine will. यहाँ पे कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि जो भी प्रॉब्लम्स आप लोगों की लाइफ में चल रही हैं ना, या जो भी चीज़ है, उसको भगवान जी के चरणों में, ईश्वर के चरणों में कहा जा रहा है कि सरेंडर कर दो, ठीक है। You know, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कहते हैं ना कि हमारे हाथ में नहीं होती हैं, हम कुछ भी नहीं कर सकते वहाँ पर, है ना। हम अपनी लाइफ को बदल सकते हैं, हम अपने डिसीजंस ले सकते हैं, लेकिन हर चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं होती है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ों को कहा जा रहा है कि आप ईश्वर के चरणों में ही छोड़ दो, आप उनके ऊपर ही छोड़ दो, और जो सही होगा वो आपके लिए वो करेंगे, ठीक है। आप लोग चाहो तो मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे आप लोग सिट्रीन जो, अ, स्टोन है, ओके, सो मेरे पास अभी नहीं है सिट्रीन जो क्रिस्टल है, सिट्रीन येलो कलर का जो सेक्रल चक्रा का स्टोन है, आप उसको अपने लिए यूज़ कर सकते हो, वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हैप्पीनेस लाइफ में लेकर आता है, अबंडेंस लेकर आता है, मनी को लेके थोड़ा सा कंसर्न you know बना देता है कि मुझे कितना एक्सपेंड करना है, मुझे कितना सेव करना है। तो आप सही डिसीजन लेते हो मनी को लेके, मनी को अट्रैक्ट करता है आपकी लाइफ में, तो आप सिट्रीन को अपने लिए वेयर कर सकते हो, ठीक है। और देखते हैं जो भी लोग ज़्यादा <laughs> खर्चा करते हैं ना, मैं कहती हूँ कि उनको सिट्रीन ज़रूर वेयर करना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो आपको ग्रीडी बना देता है, नहीं, लेकिन सिट्रीन आपको you know balance वो मेंटेन करने में आपकी हेल्प करता है। सिट्रीन के साथ आप एमेथिस्ट भी वेयर कर सकते हो ताकि आपकी स्पिरिचुअलिटी और प्रैक्टिकल लाइफ जो है वो बैलेंस में रहे, ठीक है। साथ में है यहाँ पे चेंज ऑफ प्लेस का card, continue the journey of life as it comes, embrace the changes, specially change of place. तो बहुत सारे चेंजेस आप लोगों की लाइफ में आने को हैं ऑप्शन फर्स्ट। कुछ लोगों की लाइफ में, अम, वो अपना घर शिफ्ट कर सकते हैं, अपना, अपना रूम, अपना अपार्टमेंट शिफ्ट कर सकते हैं जो भी लोग चाह रहे हैं। और कुछ लोगों की डिज़ायर है, विश है कि वो अपने लिए घर, नया घर परचेज़ करें, तो ये विश भी आपकी ज़रूर पूरी होगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसी महीने मुझे कि मुझे टू मंथ्स नज़र आ रहे हैं, मुझे टू मंथ्स यहाँ पे कहा जा रहा है कि दो महीने लग सकते हैं, ठीक है ऑप्शन फर्स्ट। सो भाई ये है आप लोगों की रीडिंग, आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना, कैसी लगी रीडिंग लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय। एंड हाँ, अगर आप क्रिस्टल्स परचेज़ करना चाहते हैं या पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हैं या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, so bye. Hello option two. So अगर आप लोगों ने ये बिल्डिंग या वर्ड का कार्ड एंड साथ में ये फ्लोराइट ब्रेसलेट को चूज़ किया है, सो देख लेते हैं भाई ऑप्शन टू कि कैसा रहने वाला है October मंथ आप लोगों के लिए, Aapki Kismat, आपकी डेस्टिनी क्या आप लोगों के लिए लेकर आ रही है। सबसे पहले मुझे इस कार्ड के साथ एंड ब्रेसलेट के साथ आप लोगों के लिए जो नज़र आ रहा है ऑप्शन टू कि कहीं ना कहीं जैसे अपनी पावर जो है ना, अपनी अपनी लाइफ की जो कमांड है वो आप कहीं ना कहीं अपने हाथों में ले रहे हो। समहाउ पहले अपनी लाइफ में आप लोग दूसरे लोगों के ऊपर डिपेंड हो जाते थे, चाहे इमोशनली चाहे फाइनेंशियली, लेकिन you know अपनी ताकत को समझ रहे हो, अपने आप को समझ रहे हो, अपने आप से प्यार कर रहे हो, सेल्फ love की एनर्जीज में यहाँ पे टैप इन कर रहे हो और कुछ नए प्रोजेक्ट्स के ऊपर आप लोग काम कर रहे हो। भाई आप लोग लॉन्ग टर्म की प्लानिंग कर रहे हो कि मुझे आ, आने वाले दो तीन चार सालों में कैसे आगे बढ़ना है, क्या काम करना है, अपनी लाइफ को किस डायरेक्शन में लेकर जाना है, अपने सपनों को कैसे पूरा करना है। कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें आपके माइंड में चलने वाली हैं और इन्हीं सब के ऊपर आप लोग काम कर रहे हो। देखते हैं यहाँ पे tarot से और क्या कुछ है भाई October मंथ में आप सभी के लिए। Option two, three of cups, eight of wands, hmm, four of cups, princess of swords. अपनी लाइफ में काफ़ी सारी चीज़ों से ना आप डिसअपॉइंटेड हो चुके हो, कुछ लोगों से डिसअपॉइंटेड हो चुके हो, कुछ लोगों ने जैसे आपका ट्रस्ट तोड़ा या आपने बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस लगाई, लेकिन you know वो चीज़ें कुछ अलग वे में हो गई। कुछ कुछ तो यहाँ पे है जिससे आप लोग थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो अपनी लाइफ में, थोड़ा खफा खफा से मुझे नज़र आ रहे हो। लेकिन आप यहाँ पे ऐसा नहीं है कि उदास होके बैठने वाले हो। आप लोग अपनी एनर्जीज़ को शिफ्ट करोगे, आप लोग चेंज करोगे, आप लोग किसी you know अपनी लाइफ में एक नई जर्नी पे शुरुआत करोगे, आप लोग खुद पर विश्वास करोगे। ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पर आप लोग के लिए फील हो रही है। मैं सारे कार्ड्स निकाल लूँ फिर आपको बताती हूँ। Five of wands, magician, judgement, king of coins. हम्म, यहाँ पे है एस ऑफ कप्स की एनर्जी। सो ऑप्शन टू भाई October का मंथ बहुत ही स्पेशल रहने वाला है आप लोगों के लिए। पुरानी बहुत सारी चीज़ों का आप लोग let go कर रहे हो, पुरानी चीज़ों को टाटा बाय बाय बोल रहे हो, जो चीज़ें आपके लिए वर्क नहीं कर रही, जो जैसे कुछ लोग हैं आप जब भी बात करते हो लड़ाई हो जाती है, you know आप लोग आगे बढ़ोगे अपनी लाइफ में, एक बड़े पर्सपेक्टिव के साथ चीज़ों को सोचोगे और सोचोगे कि मुझे छोटी-छोटी चीज़ों में, छोटी-छोटी बातों में अपनी एनर्जीज़ को वेस्ट नहीं करना है, मुझे अपनी एनर्जीज़ को अच्छी जगह पे लगाना है, मुझे ऐसे लगाना है कि आगे जाके मुझे बेनिफिट रहे। काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिव माइंडसेट में आप लोग रहोगे, काफ़ी ज़्यादा You know मुझे ग्रोथ चाहिए, मुझे अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है, मुझे अपने सपनों को पूरा करना है। ये एनर्जीज़ बहुत ज़्यादा October मंथ में डोमिनेंट रहने वाली हैं। एक चीज़ कहूँगी कि अपनी health का ख्याल रखते हुए आगे बढ़ना। बाकी love लाइफ की अगर मैं बात करूँ तो मुझे इतना ज़्यादा ध्यान you know आप लोग का नहीं नज़र आ रहा है, मतलब जैसा है चीज़ें वैसे ही चल रही हैं, सही चल रही हैं। रिलेशनशिप में हो तो भी, अगर सिंगल हो तो फ़िलहाल तो सारा ही ध्यान आपका आपके करियर के ऊपर है, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नज़र आ रही है। मैनिफेस्टेशंस करने वाले हो, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स को यूज़ करने वाले हो। कुछ लोग यहाँ पे ग्रेटिट्यूड जर्नल को फॉलो करने वाले हैं। मुझे कुछ कुछ लोग यहाँ पे दी मैजिक की जो ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस है ना, दी मैजिक बुक, रोंडा बायर्न की दी मैजिक बुक है, आप लोग चाहो तो उसमें ट्वेंटी एट डेज़ की ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस है, आप लोग उसको भी अपने लिए कर सकते हो। बुक आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, बुक स्टोर वगैरह पे भी मिल जाएगी ईजिली, तो आप लोग देख सकते हो। वो बुक बहुत अच्छी है, सबको you know एक बार ही वो प्रैक्टिस करनी चाहिए। मैंने भी की हुई है, आप लोग कर सकते हो डेफिनेटली। You know मुझे याद रहा तो मैं नीचे लिंक उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, ओके? नहीं तो आप comments करके मुझे याद दिला देना, ओके? सो यहाँ पे है किंग ऑफ कॉइन्स का कार्ड जो कि बता रहा है कि इस मंथ ना आप लोग किसी से बहुत ज़्यादा इंस्पायर होने वाले हो, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोग सोशल मीडिया में भी आ सकते हैं कि अपना काम जो भी है वो ऑनलाइन ट्राई कर रहे हैं, Instagram पे कर रहे हैं, या फिर से आप लोग यूट्यूब पे कर रहे हो। आप लोग बहुत ज़्यादा किसी से इंस्पायर हो और आप लोग बिल्कुल चाहते हो कि मुझे इसकी इस इंसान के तरीके से मुझे अपने जीवन में आगे बढ़ना है, मुझे इतनी ग्रोथ चाहिए, you know मुझे मेरी फैमिली के लिए, मतलब इतनी ज़्यादा यहाँ पे मोटिवेटिंग एनर्जीज़ हैं, इंस्पायरिंग एनर्जीज़ हैं। मतलब कहते हैं ना कि पूरा दिन और रात करके जैसे मेहनत करना है, काम करना है, तो वो यहाँ पर रहेगा। थोड़ा बहुत यहाँ पे मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि कुछ थोड़ा बहुत आपकी फ्रेंड से या फिर आपके अपनों से थोड़ा बहुत यहाँ पे हो सकता है, थोड़ा डिस्प्यूट हो जाए, थोड़े आर्ग्यूमेंट्स हो जाएं। यहाँ पे ये कहा जा रहा है ऑप्शन टू कि आपको अपने गुस्से पे कंट्रोल करना है, क्योंकि थोड़ा सा मैं देख रही हूँ कि आपको जल्दी गुस्सा आ जाता है, थोड़ा एग्रेसिव हो जाते हो। वो भी इसलिए क्योंकि ये जो भी करंट एनर्जीज़ यहाँ पे चल रही हैं, जो भी कुछ आपके आसपास चल रहा है, कहीं ना कहीं उसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। तो अपने मन को जितना शांत रख के आप काम करोगे ना, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। बीच बीच में you know आप लोग बस थोड़ा सा हर एक घंटे पे थोड़ा सा पॉज लेना, खुद को अच्छी अच्छी सी एफर्मेशन देना, मैं पॉजिटिव हूँ, मेरा मन एकदम शांत है, मैं बहुत ही पावरफुल हूँ, इस तरीके से फिर आप काम में जुट जाना। थोड़ी सी डीप ब्रीदिंग करना, अपने आप को रिलैक्स करना और फिर से काम पे जुट जाना। ये चीज़ यहाँ पर कही जा रही है। ओवरऑल October मंथ बहुत कुछ लेकर आ रहा है ऑप्शन टू आप सभी के लिए। देखते हैं यहाँ से और क्या कुछ guidance है आप लोगों के लिए और क्या कुछ एनर्जीज है।
Solitude, transformation, yes, and throat chakra, ठीक है, spiritual union. Okay, so option two अगर यहाँ पे मैं बताऊँ, जैसे मैंने कहा कि थोड़ा बहुत किसी से डिस्प्यूट होना, लड़ाई झगड़ा ये रह सकता है। अपने मन को आप लोगों से कहा जा रहा है कि शांत रखना है, ठीक है। आर्ग्यूमेंट्स वगैरह में आप लोगों को नहीं फंसना, बिकॉज ये सब आपकी एनर्जीज़ को, कुछ लोग ना एनर्जीज़ को सक ही करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे इस सब के चलते आप लोग थोड़ा सा अकेला रहना प्रेफर करोगे कि बजाय ऐसे लोगों के जो नेगेटिव हैं, जो मुझे परेशान कर रहे हैं, मैं अकेले ठीक हूँ। और आप लोग अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त नॉलेज को गेन करने में, आपके फील्ड से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वहाँ पे और ज़्यादा खुद को डेवलप करने में लगाओगे। ट्रांसफॉर्मेशन का वक्त है, कुछ लोग दूर हो सकते हैं डेफिनेटली आपकी लाइफ से, क्योंकि अबंडेंस आएगी भाई आगे जाके। मैं देख रही हूँ कि बहुत कुछ अचीव कर रहे हो, तो कुछ लोगों का दूर होना लाजमी है। You know स्पेस क्रिएट होना होता ही है ना कि आपको कुछ चाहिए तो आपको, सपोज़ मुझे ये टेबल की जगह कुछ और सेटअप करना है तो मुझे पहले स्पेस क्रिएट करनी पड़ेगी, राइट। तो वैसे ही जब blessings आपकी लाइफ में आने वाली होती है ना, उससे पहले ये सब होता है कि कुछ लोग आपकी लाइफ से दूर हो जाते हैं। जो भी लोग वो ब्लेसिंग की एनर्जीज़ के साथ रेजोनेट नहीं करते हैं ना, वो दूर हो जाते हैं। तो यू नो जस्ट पॉजिटिव रहिएगा, मैं यही कहूँगी। अपने मन को आपको शांत रखना है। थ्रोट चक्रा का यहाँ पे कार्ड आया है तो कहा जा रहा है अपने कम्युनिकेशंस के ऊपर काम करो। सी ये चक्रा में बहुत नॉलेज है, बहुत विजडम है, बहुत इंटेलेक्ट है यहाँ पर। तो अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर यहाँ पे कहा जा रहा है कि काम करो। आपके कम्युनिकेशंस बहुत ज़्यादा आपके काम में आने वाले हैं। जैसे मैंने कहा कि आप लोग सोशल मीडिया पे आ सकते हो, आप ऑनलाइन अपना कुछ सेटअप कर सकते हो, तो अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर आप लोगों को काम करने की ज़रूरत है। इसको बैलेंस करिए। आप लोग चाहें तो इसके लिए लेपिस लजूली या फिर से सोडा लाइट जो है, सोडा लाइट मेरे पास अभी रखा है, <clears throat> सी ये है सोडा लाइट। तो आप लोग ये ब्रेसलेट को अपने लिए वेयर कर सकते हो, आप लोग लेपिस लजूली को कर सकते हो, उसकी वाइब्रेशन इससे भी हाई होती हैं। ये दोनों ही आपके लिए बहुत ही अच्छे रहेंगे, ठीक है। सो, और देखते हैं यहाँ से ऑप्शन टू और क्या कुछ guidance है, एडवाइस है। आप लोग ऑप्शन टू चाहो तो साथ में पायराइट जो रहता है, पायराइट स्टोन को रख सकते हो या फिर पायराइट क्रिस्टल को, ब्रेसलेट को अपने लिए वेयर कर सकते हो, बिकॉज आपको सक्सेस चाहिए, आपको बहुत कुछ अचीव करना है। तो पायराइट बेसिकली सक्सेस स्टोन है, वो सक्सेस दिलाता है, ठीक है। न्यू क्रिएशन, इनोवेशन, सी यहाँ पे वही कार्ड आया है कि बहुत सारा भाई चेंजेस हैं, बहुत सारे बदलाव हैं, बहुत कुछ नया नया शुरू होने वाला है आप लोगों की लाइफ में। और सबसे अच्छा ये है कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ रहे हो। मैं दिखा देती हूँ, पायराइट मेरे पास अभी रखा है। सो ये है पायराइट, अभी मेरे पास आयरन पायराइट अवेलेबल है, वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है। सो आप लोग डेफिनेटली उसको परचेज़ कर सकते हो। जो भी लोग परचेज़ करते हैं तो उनको यूज़ किस तरीके से करना है क्रिस्टल, उसके लिए मैं एक सेपरेट ऑडियो जो है वो भेज देती हूँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती और सारे ही क्रिस्टल्स एनर्जाइज्ड होते हैं। आप लोग Instagram से मेरे से परचेज़ कर सकते हो या फिर आप मेल कर सकते हो, दोनों की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ओके, आप बस मैसेज कर देना कि आप ये परचेज़ करना चाहते हो। Okay, loss and lack, fear, victimization. Option two यहाँ पे किस तरीके की एनर्जीज है ना आप लोगों के लिए कि you know कुछ थोड़ा सा ब्लेम गेम टाइप यहाँ पे हो सकता है कि आपके साथ रहे। कुछ लोग किसी तरीके का ब्लेम लगाने की कोशिश करें या फिर you know कॉन्स्पिरेसी में आप थोड़ा सा फंस जाओ तो you know pirate उसमें भी वैसे हेल्प करता है। तो थोड़ा सा आपको अवेयर रहना पड़ेगा, थोड़ा सा यहाँ पे ऐसा है अलर्ट रहना पड़ेगा आपको, चाहे ऑफिस है चाहे कुछ भी है, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। और जैसे मैंने कहा कि अगर कुछ जाता है आपकी लाइफ से, कुछ रिलीज़ होता है इस महीने October के मंथ, तो टेक इट पॉजिटिवली, क्योंकि जो भी कुछ हो रहा है ना वो अच्छे के लिए ही हो रहा है, क्योंकि जो blessings आने वाली हैं आपकी लाइफ में, मैंने कहा ना उनके लिए स्पेस होना ज़रूरी है, तो वही चीज़ है। विक्टिम मोड में मत जाना, विक्टिम मेंटलिटी में मत जाना, बस पॉजिटिव रहना। ओके, यहाँ से देखते हैं और कुछ guidance और फिर देखेंगे कान्हा जी की तरफ से क्या मैसेजेस हैं। Option two, balance, spirituality and practicality. ये ऑप्शन फर्स्ट में भी था ये वाला कार्ड, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपनी स्पिरिचुअल लाइफ और अपनी प्रैक्टिकल लाइफ को आप लोगों को बैलेंस करने की ज़रूरत है। Okay, show the world the real you, और एग्जैक्टली आप लोग इसी वाले जोन में आने वाले हो। ये कार्ड के साथ मुझे यही एनर्जीज आप लोगों के लिए फील हुई थी, बिल्कुल अपने ऑथेंटिक वर्जन में आने वाले हो। अपने ऊपर पूरा फोकस रहेगा, अपने ऊपर पूरा ध्यान रहेगा, अपनी ग्रोथ के ऊपर, अपनी health के ऊपर, अपने लुक्स को लेके अपनी लाइफ में you know knowledge gain करनी है, तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के साथ रहने वाली हैं। सो, बहुत अच्छी एनर्जीज़ हैं। लास्ट देख लेते हैं कान्हा जी की तरफ से क्या मैसेज है, क्या guidance है आपके लिए। Option two, purity in deeds and word is rewarded. देखो यहाँ पे ये कहा जा रहा है भाई कि अपना दिल साफ रखो, ठीक है। हम दूसरे लोगों को नहीं बदल सकते, हम, हम उनके एक्शंस को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन you know आपके साथ ईश्वर है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आप अपना दिल साफ रखो, ठीक है। बाकी जो लोग कर रहे हैं उनका किया उनके ऊपर छोड़ दो, ठीक है। और अपने आप को प्रोटेक्ट करो, लेकिन ये है कि आप भी you know किसी के साथ गलत मत करना, बस अपने गुस्से को थोड़ा सा कंट्रोल में करके रखना। ओके, स्टे कनेक्टेड विद इन, ये बहुत ही अच्छा मैसेज है। Connect with the divine in you. और मैंने अभी यही कहा था कि आपके साथ ईश्वर हैं, आपके अंदर हैं। Sit quietly, close your eyes and calm your mind, you will get answers to all your troubling questions. Wow, मैं थोड़ा सा इस पर फोकस कर देती हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। तो जब भी मन परेशान हो इस कार्ड को देखना। और ये कार्ड कह रहा है कि जब भी आपका मन परेशान है ना, तो बस आप अपनी आंखें बंद करें, अपने मन को शांत करें, ईश्वर को याद करें और जो भी परेशानी आपकी लाइफ में चल रही है ना, आपको उससे बाहर कैसे निकलना है या जो भी आपके मन में सवाल चल रहे हैं, आपको उनका जवाब ज़रूर मिलेगा। ओके, सो ऑप्शन टू ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोग को अच्छी लगी होगी एंड लाइक ज़रूर कर दीजिएगा इस रीडिंग से आप लोग की हेल्प हुई हो तो। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फीडबैक ज़रूर शेयर करें, ठीक है। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है जानना कि आपको रीडिंग्स कैसी लग रही हैं। सो फीडबैक ज़रूर शेयर करें एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए बाय।